तो hey guys, welcome back to another video. तो गाइस अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें कुछ हमने अपने एक्सपीरियंस शेयर किए हैं। तो देखिए यहाँ पर दो एलईडी बल्ब हैं, इनको रिपेयरिंग करने की कोशिश करेंगे और रिपेयरिंग करेंगे जिसकी एमसीपीसीबी जो है उसको रिपेयरिंग करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले सीरीज में चेक करके दिखा दूँ, एक भी बल्ब नहीं जल रहा है, मतलब दोनों के दोनों ही ख़राब हैं। ठीक है, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, आपको बहुत कुछ नया सिखा के जाएंगे। और आप अगर ऐसे वीडियो बनाते हैं, रिपेयरिंग करते हैं अपने घर के लिए, तो आपको किस तरह से करनी चाहिए वो भी सब आपको दिखा के जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मेरा नाम है तेज प्रकाश और आप देख रहे हैं Shashi Hacker ji। तो देखिए दोनों बल्ब को अपने खोल लिया है। देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या है, आप ध्यान से देखिएगा। इसकी जो M C P C B है वो ख़राब है। ठीक है, तो ये देखिए इसको हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम एलईडी चेंज करने की कोशिश करेंगे। ठीक है गाइस, थोड़ा जूम करके दिखा देते हैं आपको। ये देखिए इसका तो एक एलईडी ही पूरा उड़ा हुआ है, देखिए इतना तेज़ वोल्टेज आया है। तो ये आपको एलईडी बल्ब ख़राब जो हैं आपको बाहर में मिल जाएंगे, स्क्रैप वगैरह जो रहते हैं कबाड़ खाने उसमें मिल जाएंगे पड़े हुए, और ज़्यादातर घरों में भी मिल जाते हैं, ख़राब होते हैं तो, क्योंकि इनके ठीक होने के चांस बहुत कम रहते हैं। तो यही हम वीडियो में आज दिखाने वाले हैं। तो कोई भी ऐसा कमेंट मत कीजिएगा कि खाली हमारा टाइम बर्बाद किया। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो इस वीडियो में सिर्फ हम एक्सपीरियंस शेयर किए गाइस, इसमें कि एलईडी बल्ब ठीक होते हैं या नहीं होते हैं वो चीज़ दिखाने की कोशिश की है आपको। ठीक है, तो वीडियो में लास्ट तक बनी रहिए। ये दूसरा भी खोल कर दिखा देते हैं आपको किस तरह से इसमें काम होता है। देखिए इसका एम सी पी सी भी तो पूरा ठीक है, लेकिन अब देखते हैं आगे कौन सा ठीक निकलता है। तो चलिए वीडियो को आगे तक बनाते हैं और क्या करते हैं देखिए। तो चलिए फटाफट से, मैंने देखा था कि लोग सोल्डरिंग आयरन पे इसकी एम सी पी सी भी रख के और एलईडी को चेंज कर देते हैं। तो चलिए आज हम भी यही काम करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए हमने इसकी एम सी पी सी भी खोल ली है। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, इसको निकाल के और सोल्डरिंग आयरन पर रखेंगे, हम भी चेंज करके देखते हैं कि ये चीज़ काम करती है या नहीं करती है। तो गाइस बस यही मतलब है इस वीडियो को बनाने का कि ये ट्रिक जो दिखाते हैं लोग यूट्यूब पे काम करते हैं नहीं करती है, तो उसी को शेयर कर रहा हूँ आज आपके साथ। तो हमने देखिए ये रख लिया है। ठीक है, अब इसको थोड़ा गर्म होने का इंतज़ार करते हैं और उसके एलईडी वगैरह चेंज करके देखते हैं। ठीक है, तो यही चीज़ दिखा रहा हूँ, इसलिए कोई ऐसे कमेंट मत कीजिएगा भाई मेरा टाइम बर्बाद किया ये। तो मैं सिर्फ आपका टाइम बचाने की वो कर रहा हूँ कोशिश कि जो लोग यूट्यूब पर दिखाते हैं ना कि इस तरह से आप एलईडी बल्ब ठीक कर सकते हैं, ये है वो है, तो बिना एसएमडी मशीन के कैसे करते हैं क्या है ये भी मैं भी देख रहा हूँ। और बहुत सारी वीडियो देखता हूँ मैं यूट्यूब पे कि इन्वर्टर छोटा सा बना देते हैं एक सेल से, तो वो भी आगे ट्राई करके देखने वाले हैं हम। ठीक है, सब कुछ। तो हमारा ये सोल्डरिंग आयरन है, इसके ऊपर एम सी पी सी भी रख दी थी हमने। ठीक है, तो अब देखिए आगे तक बने रहिए, बहुत कुछ दिखाने वाले हैं इस वीडियो में।
तो।